नमस्कार दोस्तों, जी के संसार में आप से भी का स्वागत है, आज के सेसन में हम सब बहुत ही महत्पून टापिक डिसकस करने वाल हैं, और होगा हिंदी साहित्ते, और इसके अंतरगत हम सब आधुनी काल से जुड़े महत्पून 15 प्रसने देखेंगे, जो कि आपके सभी प प्लेसिस के बाद सामिल किये गए, जिससे आपको ज्यादा स्यादा benefit मिल सके, और आपको बता दे, आपके लिए काफी question हमने पहले से भी दे रखा है, तो उसे देखने के लिए आप हमारे हिंदी के जो playlist है, वहाँ जाए और आप देख पाएंगे, और इसी तरह का वीडिय सुखदुक की भावेश महिए अवस्था, विसेश का गीने चुने सब्दों में सुखदुक की उप्यूख चित्रन कर देना ही गीत है, यह किस ने कहा है, महादेवी बर्मा, महावीर परसाद, रामकुमार बर्मा या फिर पंत, तो यह जो कहा गया है, वह कहा गया है, संक्या 2 पे माना वत्वा प्रकृति के सुच में किन्तों ब्यक्त सौंदर में अध्यात्मिक छाया का भान मेरे विचार में छायावाद की एक सरोमान्य ब्याख्या हो सकती है या किसने कहा है नंदू लारे बाजबई नागेंद्र हजारी प्रसाद या फिर सुक्ल तो यह कहा पंत जी के द्वारा ओप्शन बी यानि पंत जी ने कहा है कि छायावाद काभे न रहकर कियोवल अलंक्रित संगीत बन गया था ठीक है क्वेस्टन नवर फोर है दोस्तों चंचला असनान कर आवे चंद्रिका परव में जैसी पंक्ति किस काभे से ली गई है लहर आसू जर्ना या फिर जुही की कली तो जैसा कि मैं बता दूँ आपको इस क्वेस्टन को कई बार पूछा जा चुका है और इसका सही जवाब मानो चिर बंदनी नारी को पंक्ति किस क्रिती से ली गई है पंचवटी युगान गुंजन या फिर युगवानी इसका सही जवाब क्या हो दोस्तों होगा युगवानी युगवानी का ये पंक्ति है मुक्त करो नारी को मानो चिर बंदनी नारी को बढ़ते हैं अगले प् इसमें गलत है आप find out कर सकते हैं तो देखिए यहां पर पहला है option कलपी जो की आर्सी परसाज सिंग का है बिल्कुश सही है फिर दुसरे है अपराजीता जो की अंचल जी का है बिल्कुश सही है कीरन बेला के दारनाथ गरवाल गलत है बढ़ते हैं question number 7 पे महादेवी जी का वक्काब्य संग्रा कौन सा है जिसमें उनके दार्सनिक बिचार अधीक प्रौड रूप में उभर कर आये हैं रस्मी, निहार, निर्जा या फिर सांधेगीत तो इसका सही जवाब जो होगा दोस्तों होगा सांधेगीत बढ़ते है question number 8 की तरफ अपनी ब्यक्त पुन्यता को अब्यक्त पुन्यता में मिटा देने की इच्छा ही रहस्यवाद है उप्यूक्त पंक्ती कथन किसका है जैसांकर परसाद, महादेवी बर्मा, स्याम सुन्दर दास या फिर आचारे सुक्ल तो यह जो पंक्ती है उह है महादेवी बर्माजी की ठीक है यो पंक्ती काफी सुन्दर पंक्ती है अपनी ब्यक्त पुन्यता को अब्यक्त पुन्यता में मिटा देने की इच्छा ही रहस्यवाद है ये पंक्ती है महादेवी बर्मा जी के ठीक है Q9 है चायावा तत्व प्रकिर्टिक की बीच जीवन का उद्गित है इसका मूल दर्शन सरुत्तम वाद है ये परिभासा किसकी है जै संकर प्रसाद पंत रामकुमार बर्मा या फिर महादेवी बर्मा तो इसका सही जबाब जी होगा होगा महादेवी बर्मा ठीक है बढ़ते में उसे चायावाद के नाम से अभी हीत किया गया यह कथन किस व्यक्ति का है प्रसाद जी का है परमानन सिर्वास्तो जी का है डॉक्टर नगेंद्र जी का है या पे सांति प्रिये द्रिवेदी जी का है तो यह जो पंक्ति है दोस्तो यह जो कथन है वो किसका है वो है आप का प्रसाद जी का option A. बर्तें question number 11 की तरफ, छाया वाद सब्द का परियोग दो अर्थों में समझना चाहिए, एक तो रहस्यवाद के अर्थ में और दूसरा काब्य सैली या पदती विशेज के ब्यापक अर्थ में, इस कथन जो है किस आलोचक का है, डॉक्टर नागेंद्र, आचारे सुल्क, मुकुटधर पांडे या फिर नंदो दूलारे बाचपई, तो ये जो कथन है दोस्तों, वह जो है डॉक्टर नागेंद्र का और ये बहुत अच्छे और बड़े आलोचक थे, बर्तें question number 12 की तरफ, छाया वाद के मूल में पस्चात्ते रहस्यवादी भा पाउधारा की कविता से प्राप्थ हुई थी या विचार किस आलोचक के हैं, आचारे सुकल, राम बिलास सर्मा, हजारी परसाद दृवेदी या फिर डॉक्टर नागेंद्र, तो ये जो आलोचक हैं, वो काफी famous आलोचक हैं, हजारी परसाद दृवेदी, question number 13 पे आते हैं विधूर उर के मृदू भाव से तुम्हारा कर नित नौस रिंगार, पुझता हुँ मैं कुमारी मुंदू दूरे दृंग दौर, ये पंक्ती किसका विकी हैं, प्रसाद, निराला, महादेवी या फिर पंत, तो ये जो पंक्ती हैं, वो पंत जी की है, पंत जी ने ये पंक पंती लिखी है कि विधूर उर के मृदू भाव से तुम्हारा कर नित नौस इंगार, पुझता हुँ मैं कुमारी मुंद दूहुरे दौंग दौर, तो क्वेशन वाफ 14 हैं दोस्तों, राम की सक्ती पूजा का कथानक प्रतीक रूप में घोसित करता है, राम की रावन पर बिजए, देव की दानों पर बिजए, या फिर मानों की सक्ती पर बिजए, या फिर सत्ते की असत्ते पर बिजए, तो ये काफी आसान है, आप सभी को पता है कि सत्ते की असत्ते पर बिजए दरसाता है, क्वेशन वाफ 15 पर आते हैं, क्वेशन वाफ 15 है, किस कावी के काब बेका क्रमिक विकास, छाया वाद, प्रगती वाद एवं नौ मानावता वाद की रूप में हुआ है, पंत, जैसंकर प्रसाद, महादेवी बर्मा या फिन निराला, तो इसका सही जवाब जो होगा दोस्तों होगा पंत, तो इस तरह से हम लोगों ने महत्पून, पंदर, सहित्य और आधुनिकाल से जुड़े प्रस्णों को देखा, जो कि आपके आने वाले परिक्षाओं के लिए काफी मददगार हो सकता है, तो अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजे और अपने दोस्तों के साथ सेर कीजे, तो मिलेंगे आप सभी के साथ अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद।